नमस्कार दोस्तों, सीएससी के तरफ से Aadhaar Operator और Supervisor की एक नई वैकेंसी यहाँ पे निकल के आई हुई है और ये जो बहाली है ये लगभग हर एक स्टेट में आप लोग यहाँ पे निकाला गया है। आप किसी भी राज्य से आते हैं आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैंने आपको जो है इस पर वीडियो बनाकर जानकारी भी दिया था कि किस तरीके से बहाली आया हुआ है, कहाँ से आप लोग को आवेदन करना है। तो आज मैं आप लोग को दिखाने वाला हूं कि अगर आप लोग को जो है CSC Aadhar Operator Supervisor के लिए Online Apply करना है तो किस तरीके से आप लोग को आवेदन करना है। पूरा स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोग को आवेदन का फॉर्म जो है उसको भरकर यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। उसके साथ साथ क्या क्या आप लोग का डॉक्यूमेंट यहाँ पे लगने वाला है वो भी मैं आप लोग को यहाँ पे बताने वाला हूँ। अगर आप जो है Aadhaar Operator या फिर Supervisor का फॉर्म भरना चाहते हैं तो अगर आप बारहवीं पास हैं तो आप जो है इसका फॉर्म भर पाइएगा, या फिर अगर आप जो है टेंथ के साथ यहाँ पे आईटीआई किए हुए हैं या फिर डिप्लोमा किए हुए हैं तो भी आप जो है इसका फॉर्म भर पाइएगा। यानी कि इंटर लेवल का जो आप लोग का सर्टिफिकेट है वो यहाँ पे मांगा जा रहा है। उसके साथ साथ आप लोग का जो aadhar supervisor और ऑपरेटर का यहाँ पे सर्टिफिकेट है वो भी आप लोग यहाँ पे मांगा जा रहा है। तो ये जो है आप लोग का योग्यता यहाँ पे रहने वाला है। अब चलिए मैं आप लोग यहाँ पे दिखाता हूँ कि कहाँ से आप लोग को Online Apply करना है और किस तरीके से आप लोग को जो फॉर्म है उसको यहाँ पे फिल करना है।
तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देखिए मैंने जो है सीएससी का जो ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है उसको यहाँ पे ओपन कर रखा है और यहाँ पे जो है सीएससी की तरफ से ऑफिशियली जो है एक आप लोग का नोटिस यहाँ पे जारी किया गया है और इस बहाली के बारे में आप लोग यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है। तो ये जो बहाली है ये लगभग सभी राज्यों में आप लोग यहाँ पे होने वाला है। अब यहाँ पे देखिए जो बहाली है उसके बारे में जानकारी दिया हुआ है कि इसमें योग्यता क्या रहने वाला है, कौन कौन यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो साफ साफ यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया हुआ है कि ये जो aadhar supervisor operator की बहाली है इसमें जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखा गया है वो मिनिमम जो है ट्वेल्थ पास यहाँ पे रखा गया है। यानी अगर आप इंटर पास हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, या फिर अगर आप मैट्रिक पास हैं प्लस दो साल का आप आईटीआई किए हुए हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप मैट्रिक पास हैं और तीन साल का डिप्लोमा किए हुए हैं तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। पॉलिटेक्निक अगर किए हुए हैं तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर पाइएगा। एज लिमिट कम से कम आप लोग का एज जो है अठारह साल यहाँ पे होना चाहिए। साथ में आपके पास जो है aadhaar operator supervisor का जो सर्टिफिकेट है वहाँ पे होना चाहिए, तो आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं कि आप लोग को Online Apply कहाँ से करना है, क्योंकि अप्लाई का जो लिंक है वो भी आप लोग यहाँ पे एक्टिव हो चुका है, अभी आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर पाइएगा। तो अप्लाई करने के लिए आपको करना क्या है, सीधे आप लोग को अपने गूगल में जाना है। गूगल में जाकर आप लोग को लिखना है वाई टी ऋषि। यहाँ पे देखिए जो वाई टी ऋषि आपको दिख रहा है ये आप लोग अपने गूगल में लिखिएगा। सबसे पहला जो लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आपको जो है इस वेबसाइट पर आना है और ऊपर में ही सर्च का एक ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आप लोग को ऑपरेटर लिखना है, O P E R A T O R लिखकर जो है आपको सर्च कर देना है। जैसे आप यहाँ पे सर्च करते हैं कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पे जो वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगा और ऊपर में ही एक जो पोस्ट है वो देखने को मिल जाएगा। इस पे आपको जो है क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से पोस्ट यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसका डायरेक्ट लिंक मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट में दे दूंगा, तो वहां से क्लिक करके आप जो है इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। उसके बाद आप लोग को नीचे आना है। मैंने जो पूरा जानकारी यहाँ पे दे रखा है, कब से कब तक यहाँ पे आवेदन होने वाला है उसका डेट आप लोग यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे और भी जानकारी है, आप सबसे नीचे कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट लिंक्स का आप लोग का ऑप्शन है और यहाँ पे Online Apply का लिंक है, क्लिक पे क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरीके से आप लोग का जो वेबसाइट है वहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ पे जो है बहाली का आप लोग का जो लिंक है वो देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे जो है सभी स्टेट का जो नाम है वो आप लोग वहाँ पे देखने को मिल जाएगा और सभी स्टेट का जो लिंक है वो आप लोग वहाँ पे प्रोवाइड करवाया गया है। तो आप जिस भी राज्य से आते हैं, मान लीजिए मैं बिहार से हूँ तो बिहार का यहाँ पे देखिए आप लोग का देखने को मिल रहा होगा और aadhar supervisor का बहाली है बीस दस से आप लोग का आवेदन शुरू हुआ है और तीस ग्यारह तक आप लोग का जो आवेदन है वहाँ पे चलने वाला है। अप्लाई नाउ पे आपको जो है क्लिक कर देना है। अप्लाई नाउ पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आप लोग वहाँ पे जो वेबसाइट है वहाँ पे ओपन होगा और यहाँ पे जो आप लोग का बहाली है इसके बारे में जानकारी दिया हुआ है कि कहाँ कहाँ आप लोग का बहाली आया हुआ है। तो इन सभी जिलों में आप लोग का बहाली होने वाला है, जैसे कि दरभंगा, जहानाबाद, खगड़िया, मधेपुरा, Patna, सीतामढ़ी, वैशाली और बेगूसराय जिले में आप लोग का जो बहाली है वहाँ पे होने वाला है। क्वालिफिकेशन बताया गया है, क्या आप लोग का एज लिमिट रहने वाला है, वो सारा कुछ यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है। आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अप्लाई नाउ का ऑप्शन है, इस पर आपको जो है क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आप लोग का वेबसाइट यहाँ पे ओपन होगा। यहाँ पे आप लोग को अपना नाम डालना है, मोबाइल नंबर आप लोग को लिखना है, ईमेल आईडी आपको डालना है, पैन कार्ड नंबर आप लोग को डालना है, डेट ऑफ बर्थ आपको डालना है और स्टेट यहाँ पे बताना है कि आप किस राज्य के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो मैं बिहार के लिए कर रहा हूँ तो बिहार यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे। फिर यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आपको बताना है कि आप किस जिले के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो मान लीजिए मैं जो है बेगूसराय जिले के लिए अप्लाई करूंगा तो बेगूसराय यहाँ पे जो है सेलेक्ट कर देंगे। फिर यहाँ पे जो है हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आपको बताना है, तो मेरा ग्रेजुएशन है तो ग्रेजुएशन यहाँ पे डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे जो है टोटल एक्सपीरियंस आप लोग को बताना है, तो यहाँ पे आपको जो है एक साल यहाँ पे डाल देना है। फिर रेसिडेंस का स्टेट आप लोग को बताना है कि आप कहाँ के निवासी हैं, तो हम बिहार के हैं तो बिहार डालेंगे। फिर रेसिडेंस डिस्ट्रिक्ट आप लोग को बताना है कि आपका जो है जिला कौन सा पड़ता है जहाँ आप रहते हैं, तो मान लीजिए लखीसराय पड़ता है तो लखीसराय यहाँ पे डाल देंगे। फिर यहाँ पे रिज्यूमे आप लोग को एक अपलोड करना है, तो एक रिज्यूमे आप लोग को बना लेना है। अगर आप लोग के पास है तो अपलोड कीजिएगा, नहीं तो इसको छोड़ सकते हैं। फिर यहाँ पे आधार सुपरवाइजर का जो सर्टिफिकेट है वो आप लोग को यहाँ पे अपलोड करना है। जेंडर मेल फीमेल आप लोग को सेलेक्ट करना है और यहाँ पे जो कैप्चा दिख रहा है ये कैप्चा आप लोग को यहाँ पे डालकर जो है सबमिट पे क्लिक करना है। अगर नहीं दिख रहा है तो इसको रिफ्रेश कीजिएगा, तो यहाँ पे रिफ्रेश हो जाएगा और इसको आप लोग यहाँ पे डालकर जो है सबमिट पे क्लिक कीजिएगा, आप लोग का जो आवेदन है वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। तो बस इतना ही प्रक्रिया है। इसी तरीके से आप लोग को Online Apply करना है। मैंने आपको सारा जानकारी यहाँ पे दे दिया है कि कहाँ पे क्या आपको फिल करना है। तो जल्दी से आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर लीजिए। जितने भी लोग यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं aadhaar operator supervisor के लिए वो यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। अब एक चीज़ और मैं आप लोग को क्लियर कर देता हूँ कि यहाँ पे जो आप लोग का ऑफिशियल नोटिस है इसमें जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो ट्वेल्थ बोला जा रहा है, लेकिन यहाँ पे देखिए जो हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है इसमें आप लोग का ग्रेजुएशन आ रहा है या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन आ रहा है। तो यहाँ पे जो है आप लोग का दो ही ऑप्शन आ रहा है, ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन। तो यहाँ पे आपको ग्रेजुएशन सेलेक्ट कर देना है, क्योंकि यहाँ पे ट्वेल्थ पास ही मांगा जा रहा है, लेकिन फिर भी यहाँ पे ग्रेजुएशन आपका लिखा हुआ है, पता नहीं क्यों ऐसा आ रहा है, लेकिन इस तरीके से आप लोग यहाँ पे आ रहा है। आप लोग का हाईएस्ट क्वालिफिकेशन पूछा जा रहा है, तो हो सकता है कि ये बोला जा रहा है कि आप कहाँ तक पढ़े लिखे हैं वो आप लोग को बताना है। तो यहाँ पे आपका क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ ही रहने वाला है। सिर्फ यहाँ पे आपको बता देना है कि आप ग्रेजुएशन किए हुए हैं या फिर नहीं किए हुए हैं। अगर पोस्ट ग्रेजुएशन किए हुए हैं तो पोस्ट ग्रेजुएशन आप डाल सकते हैं। जो भी आप किए हुए हैं आप यहाँ पे बता दीजिएगा। ये आप लोग का क्वालिफिकेशन नहीं है, ये आप लोग का हाईएस्ट पूछा जा रहा है कि आप कहाँ तक पढ़े लिखे हैं, तो इस बात का आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा। तो इस तरीके से आप लोग का जो वैकेंसी है इसमें आप अप्लाई कर पाइएगा।
तो जैसा कि आप लोगों ने देखा दोस्तों, मैंने आप लोगों को यहाँ पे जानकारी दे दिया है कि aadhaar operator supervisor के लिए किस तरीके से आप लोगों को फॉर्म भरना है और किस तरीके से आप लोग को अप्लाई करना है, सब कुछ मैंने आप लोग को यहाँ पे दिखा दिया है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक इस वीडियो को, subscribe करो हमारे चैनल को, साथ ही शेयर इस वीडियो को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।